प्राची को ड्रक्स मामने केस में जिल हो जाती है लेकिन अभी भी चैन की सास निलेगा प्राची को बचाने के लिए कोई ना कोई नए तरकिप्टो ढूंडी निकालेगा और अभी अब ऐसा क्या करेगा इसके बारे माम आपको बता देते हैं दरसल अभी अपनी बेटी प्राची को बचाने के लिए खुदी जेल चले जाएगा क्योंकि अभी फुलिस से कहा देगा कि ये द्रक्स मेरी पार्टी में पाई है इसमें प्राची को कोई गुना नहीं है तो आप लोग प्राची को छोड़ दो और मुझे जेल में डाल दीज वही रेया भी पोच जाएगी फुलिस स्टेशन और अपने पापों के साल में देख रोती रहेगी लेकिन एन मौके पर वहां प्रग्य भी पोच जाएगी जहां रेया की गल्ती पर प्रग्य को गुस्सा तो आए गई वही प्रग्य अब अपनी चुप्पी को तोड़ खॉल देगी 20 साल पुराने रिष्टो का खुलासा जिस से रेया को जटका लगेगा और यह यही सोचेगी कि इसका मतलब आप मेरी मा है और मैं आपकी बेटी और प्राची मेरी छोटी बेन है वही प्रग्य की बातों सुन रेया रोईगी और अभी भी रोता ही दिखलेगा अब इस बड़े खुलास के बार क्या रेया अपना लेगी प्रग्य को अपने मा के रूप में क्या भी वापस लेगा प्रग्य को अपने घर यह जानने के लिए बने रहे हैं मारसा और साथ यह सब्क्राइब कर दीजो फे छूप यह सब्ड़र की प्रग्य कौकरोगे झालेगा यह मारसा और मूल ऑबु बने अग्य को अपने माह इवड़े हैं प्रग्य का र जो शे लादेज कि डियो औरी ठा next golpe